shala darpan पर कक्षा छः और सात के जो एनुअल एग्जाम के जो वार्षिक परीक्षा के जो मार्क्स है वो एंट्री होना शुरू हो चुके हैं। तो यदि अभी तक आप लोगों ने कक्षा छः और सात के मार्क्स एंट्री नहीं करी तो किस प्रकार से आप लोग एंट्री कर सकते हैं, और यदि आपको कक्षा छः और सात में सभी बच्चे शो नहीं हो रहे हैं या फिर आधे बच्चे शो हो रहे हैं और आधे बच्चे शो नहीं हो रहे, तो किस प्रकार से आप लोग डाटा रीसेट कर कर सभी बच्चों को शो कर सकते हैं और उसके बाद आप लोग एनुअल एग्जाम के जो मार्क्स है उसको आप लोग ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप चाहो तो मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो के लास्ट में भी उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कक्षा तीन और चार के SA1, SA2 और SA3 की एंट्री आप लोगों को किस प्रकार से करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को आईडी और पासवर्ड डालकर स्कूल आईडी से लॉगिन हो जाना है। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि shala darpan स्टाफ विंडो और S S O I D I P S portal से संबंधित जो भी ऑनलाइन जानकारी होती है उसकी वीडियो मैं आपको बनाता रहता हूं, तो यहाँ पर उसकी जो जानकारी है वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो आईडी और पासवर्ड डालने के बाद में लॉगिन हो जाने के बाद में हम लोगों को परिणाम वाले ऑप्शन में जाना है। उसके बाद में परीक्षा परिणाम प्रविष्टि इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा summative assessment S A one entry. तो इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर दो महत्वपूर्ण नोट दिए गए हैं। इस नोट को एक बार आप लोग अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। नोट में लिखा हुआ कि SA1 और SA2 में ग्रेड भरने के पश्चात ही लॉक बटन प्रदर्शित होगा, यानी कि जब आप लोग SA1, SA2, SA3 तीनों की एंट्री कर देंगे उसके बाद में लॉक बटन प्रदर्शित होगा, इससे पहले लॉक बटन प्रदर्शित नहीं होगा। लॉक करने के पश्चात ही ग्रेड प्रगति प्रगति में प्रदर्शित होंगे, यानी कि जब आप लोग हर बच्चे के SA1, SA2 हर सब्जेक्ट का आप लोग भर देंगे उसके बाद लॉक बटन आप लोग लॉक कर देंगे, उसके बाद में उसका जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है उसमें वो ऑटोमेटिक शो होने लग जाएंगे। यदि आप लोगों ने SA1, SA2 और SA3 में किसी भी ऐसे के जो ग्रेड नहीं भरी है तो लॉक का बटन प्रदर्शित नहीं होगा, तो एक बार आप लोग इसका विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से मैं कक्षा एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कक्षा तीन सेलेक्ट करी है, यहाँ पर मैंने सेक्शन सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर शो स्टूडेंट डिटेल पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी कक्षा के सभी बच्चों के नाम यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं किसी भी एक बच्चे का आप लोगों को भरकर बताता हूँ किस प्रकार से आप लोग उसको फिल करना है। तो जैसे यहाँ पर SA1, SA2, SA3 लिखा हुआ है और यहाँ पर क्रॉस क्रॉस लिखा हुआ है, तो सबसे पहले आप लोग जो SA1 वाली एंट्री करेंगे तो SA1 वाली एंट्री पर हम लोग यहाँ पर क्लिक कर देंगे, क्रॉस वाले निशान पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से आप लोग फिर से SA1 select करेंगे और यहाँ पर हम लोग सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेंगे कि आप लोग किस सब्जेक्ट का भरना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोग हिंदी का भरना चाहते थे या फिर गणित का भरना चाहते हैं, अंग्रेजी पर्यावरण, जो भी आप लोग भरना चाहते हैं वो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद में यहाँ पर गो बटन पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग सिंपली यहाँ पर ग्रेड दी गई है, तो यहाँ पर आप लोगों को ए बी सी जो भी ग्रेड आप लोग भरना चाहते हैं वो ग्रेड भर दीजिएगा और भरने के बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर सक्सेसफुली का मैसेज शो हो जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ से आप लोग फिर से SA1 2 select करेंगे और फिर से आप लोग यहाँ पर हिंदी सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर गो बटन पर क्लिक करेंगे तो फिर से आप लोगों को उस बच्चे की जो ग्रेडिंग है वो ग्रेडिंग यहाँ पर लिख देनी है और ग्रेडिंग लिखने के बाद में आपको फिर से यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। इसी तरह से आप लोग SA3 यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और फिर से आप लोगों को वही सब्जेक्ट चूज करना है, फिर से आप लोग गो बटन गो बटन पर क्लिक कीजिएगा और फिर से उस बच्चे की जो ग्रेडिंग है वो ग्रेडिंग आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं और लिखने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। तो सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट Assignment detail update and successfully लिखा हुआ आपके सामने शो हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर जो एक्शन बटन दिख रहा है उस एक्शन बटन के सामने यहाँ पर एक लॉक का बटन, यहाँ पे सेव का बटन यहाँ पर शो हो जाएगा। अभी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, हो सकता है कि थोड़े दिनों बाद में यहाँ पर शो हो जाएगा। तब आप लोग यहाँ पर उस बच्चे के जो लॉक है उस एंट्री के लिए आप लोगों ने S A one, S A two, S A three की उस एंट्री को आप लोग यहाँ पर लॉक बटन पर क्लिक करें, इसको आप लोग लॉक कर सकते हैं। इस प्रकार से आप लोग कक्षा तीन और कक्षा चार का जो रिजल्ट है S A one, S A two, S A three उसकी एंट्री इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं। यदि अभी तक कोई ऑप्शन शुरू नहीं हुआ है तो जल्दी ही ऑप्शन शुरू हो जाएगा और उसके बाद में आपकी जो एंट्री है आप लोग पूरी एंट्री कर पाएंगे। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि shala darpan staff ID, S S O ID, F M S portal से संबंधित जो भी ऑनलाइन जानकारी होती है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे।